Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं tata power के बारे में। आ, tata Power को लेकर आ, कुछ चीज़ें हैं आ, जो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। सो, आ, किस तरीके से कंपनी की सारी ही चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया जाए, समझा जाए बिफोर टेकिंग एनी ट्रेड, तो हम इस तरह से इस बात को समझेंगे। और आ, आप ये मानकर चल सकते हो कि आ, tata Power को आ, लेकर ये एक कंप्लीट स्टडी है और आ, उतनी स्टडी है जितनी हमें एक डिसीजन मेकिंग के लिए चाहिए। आ, किसी भी स्टॉक को बाय करने के लिए जो हमें डिसाइड करना होता है कि मुझे ये शेयर बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो उसमें आ, ऐसा बहुत कुछ नहीं होता कि हमें अकाउंटेंट बनना है या हमने आ, बहुत पढ़ा लिखा होना चाहिए। हमें बेसिक बेसिक चीज़ें समझ में आनी चाहिए जनरल अंडरस्टैंडिंग के बेस पर, जो लाइफ के लिए ज़रूरी है, जो जीने के लिए ज़रूरी है, बस उतनी समझ चाहिए यहाँ पर। तो आ, यहाँ सबसे पहले अगर हम बात देखें कि आ, अभी जो प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिटेबिलिटी किसी भी स्टॉक के लिए, किसी भी कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। यहाँ पर लास्ट ट्वेल्व मंथ्स का अगर हम रेवेन्यू देखें तो ये हाईएस्ट एवर है, सबसे ज्यादा रेवेन्यू अभी तक आया है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है, उसके साथ में profit before tax highest ever है और नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है। यानी कि जो करंट, जो लेटेस्ट ट्वेल्व मंथ्स हैं, लेटेस्ट ट्वेल्व मंथ्स में जो कंपनी की परफॉर्मेंस है वो हाईएस्ट एवर परफॉर्मेंस है। सेकंड पॉइंट यहाँ पर क्या है कि लेटेस्ट क्वार्टर में कंपनी ने कैसा किया। लेटेस्ट क्वार्टर की अगर हम बात करने लगे, जो जून क्वार्टर के रिजल्ट्स आए तो हाईएस्ट एवर रेवेन्यू आई है, इतनी रेवेन्यू आज तक अब इससे पहले कभी नहीं आई। उसके बाद में हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है, फिर उसके साथ में highest ever profit before tax हम नहीं कहेंगे क्योंकि इससे पहले highest ever profit before tax आया था दिसंबर 2022 में, लेकिन हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट जरूर है यहां पर। सो, जब हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट है और हाईएस्ट एवर रेवेन्यू है and highest ever operating profit है लेटेस्ट क्वार्टर में, और अगर लास्ट ट्वेल्व मंथ्स की बात करने लगे तो उसमें भी सारी चीजें हाईएस्ट एवर हैं। और बैलेंस शीट में अगर हम देखें तो यहाँ पर रिजर्व इंक्रीज हुआ है लास्ट वन ईयर में सिक्स थाउजेंड करोड़ से, और जो बोरोइंग है वो सिर्फ सेवनटीन एटीन हंड्रेड करोड़ से यहाँ पर इंक्रीज हुई, जबकि जो फिक्स्ड एसेट्स है वो अच्छी खासी इंक्रीज हुई है। फिक्स्ड एसेट्स को जब हम कंपेयर करें तो थोड़ा सा आ, हमें फिक्स्ड एसेट्स एंड सीडब्ल्यूआईपी दोनों को क्लब करके कंपेयर करना चाहिए। So fifty seven thousand three eighty nine plus four thousand six hundred thirty five, अगर हम इन दोनों का टोटल करने लगे तो ये हमारा सिक्सटी टू थाउजेंड करोड़ आता है। और अभी लेटेस्ट वाला अगर देखने लगे तो sixty one seven, sixty one thousand seven hundred plus five thousand three hundred, तो ये हमारा सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ आता है। तो सिक्सटी टू से सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ होना, यानी कि फाइव थाउजेंड करोड़ से फिक्स्ड एसेट्स का इंक्रीज होना और उसके लिए लोन लेना सिर्फ सेवनटीन हंड्रेड करोड़ का, यानी कि बचा हुआ पैसा कहां से आया? बचा हुआ पैसा जो अपना नेट प्रॉफिट है वहां से आया।
तो आज की डेट में इससे क्या पता चलता है, इस बात से पता चलता है कि आज की डेट में जो कंपनी एक्सपेंड कर रही है, कंपनी अपने ही कमाए हुए नेट प्रॉफिट से एक्सपेंड करने में सक्षम है। और ये जो एक्सपेंशन है ये किस तरह का एक्सपेंशन है, हम ये भी एक बार देख लेते हैं। जो इनकी रिसेंट रिपोर्ट है, रिसेंट रिपोर्ट में यहाँ पता चलता है कि आ, ये फोर गीगावाट मॉड्यूल फैक्ट्री लगा रहे हैं यहाँ पर, और ये जो फैक्ट्री है ये बेसिकली यहाँ पर आ, जो आ, ये सोलर पैनल्स हैं उसकी फैक्ट्री है, और नीचे फोर गीगावाट सेल फैक्ट्री है, सेल फैसिलिटी है, ये बेसिकली बैटरीज की है। तो यहाँ पर यहाँ पर solar cell and module manufacturing projects remains on track. तो ये पूरा का पूरा सिस्टम बन, सिस्टम बनता है इनका, जिससे अपने ही फैक्ट्री से ये जो आ, इनको अगर सपोज नया पावर प्लांट लगाना है और वो पावर प्लांट इनको सोलर पैनल वाला लगाना है, तो इसके लिए जो सोलर पैनल और मॉड्यूल चाहिए, जो सेल्स चाहिए, वो सारे के सारे अपनी ही फैक्ट्रीज में बना लिए जाएं। हम किसी और से क्यों परचेज करें, क्योंकि जितना प्रॉफिट सामने वाले को देते उतना प्रॉफिट हम खुद रखेंगे अपने पास, और लगातार, और यहाँ पर डिपेंडेबिलिटी नहीं रहेगी दूसरे के ऊपर। यहाँ सप्लाई चेन में जो समटाइम्स डिस्टर्बेंस आती है या फिर जो अड़चने आती हैं, वो चीज खत्म हो जाएंगी। अपनी फैक्ट्री में बनेंगी तो अपने पास आएगा सारा सामान। तो ये एक बैकवर्ड इंटीग्रेशन होता है, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन होता है कि हमने जो बनाया उसको आगे बेचा जाए। तो अभी जो जरूरत इनको है आ, उसको आ, उस प्रोडक्ट को बनाना शुरू करें तो बैकवर्ड इसको इंटीग्रेशन कहते हैं। तो यानी कि जो चीजें जरूरत की हैं वो सारी सारी दूसरों से लेने के बदले खुद ही यहाँ पर बनाई जाए। तो ये जितना भी एक्सपेंशन है ये सारा का सारा कहाँ से हो रहा है, ये सारा एक्सपेंशन हो रहा है अपने कमाए हुए प्रॉफिट से। So that is the good part. Second, हम यहाँ पर अगर देखें तो इन्होंने एक चार्ट दिखाया है that transitioning to non fossil fuel based generation by 2045, 2045 तक कंपनी सिर्फ और सिर्फ क्लीन एनर्जी में आ जाएगी, यानी कि जो थर्मल बेस्ड यानी कि कोयला जो यूज करके जो एनर्जी क्रिएट करते हैं, जो पावर जनरेशन होती है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। 2014 में जो सिचुएशन थी 84% थी, 84% थर्मल था और 16% ग्रीन था। अभी सिचुएशन चेंज होकर 62% थर्मल रह गया है और 38% ग्रीन है। अभी 2030 तक जो इन्होंने चेंज करना है दैट इज 70% लेकर जाना है 38% से ग्रीन एनर्जी को, जिसकी वजह से थर्मल यहाँ पर 30% रह जाएगा। अब जब थर्मल 30% रह जाएगा तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आ, आप जो थर्मल प्लांट है उसको लगाएंगे नहीं अभी आने वाले टाइम में, उसकी यहाँ पर इंस्टॉलेशन नहीं होगी, वो कैपेसिटी यहाँ पर एनहेंस नहीं होगी। जितनी भी कैपेसिटी एनहेंस की जाएगी वो सारी की सारी यहाँ पर ग्रीन एनर्जी होगी। ग्रीन एनर्जी में जैसे हाइड्रो आता है और उसके बाद में हमारा सोलर आता है और उसके साथ में विंड एनर्जी आता है। तो ये तीनों ही एनर्जी को यहाँ पर ये लोग इंप्लीमेंट करने पर लगे हुए हैं। साथ में इससे एक्चुअल में ये पता चलता है कि काफी हद तक यहाँ से लगातार कैपेसिटी एक्सपेंड करते रहेंगे, इस बात से ये पता चलता है। उसके साथ में हम एक और चीज देखें जैसे इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया, partnered with Ayodhya development authority to install EV charging station in various public public parking areas. तो यहाँ पर जब ये चीजें नजर आती हैं तो इससे एक बात साफ-साफ पता चलता है कि आने वाले टाइम में इस तरह की जो डिमांड है वो बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है। और इन्होंने एक पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन में मेंशन भी किया था कि 2025 तक यहाँ पर, यानी कि अभी जल्दी ही यहाँ लिखा हुआ है इन्होंने, plans to build 1 lakh EV charging stations by 2025। तो मैं ये सब बातें डिस्कस क्यों कर रहा हूं? मैं इसलिए बता रहा हूं आपको कि यहाँ से कंपनी लगातार ग्रोथ में है। क्यों? क्योंकि पावर की जो डिमांड है लगातार बढ़ेगी और पावर की डिमांड का बढ़ने का सिंपल सा अगेन सेम क्राइटेरिया है जो मैं हमेशा बात करता हूं, आप भी सुन सुनकर पक चुके होंगे, per capita income. Per capita income जैसे जैसे इंक्रीज होगी पावर कंजम्पशन बढ़ेगी। जिसके घर में फ्रिज नहीं है वो फ्रिज लेकर आएगा, जिसके घर में फ्रिज छोटा है वो बड़ा लेकर आएगा, जिसके घर में बड़ा है वो और बड़ा लेकर आएगा, और जिसके घर में एसी नहीं है वो एसी लेकर आएगा, जिसके घर में एक एसी है उसके दो लगेंगे, जिसमें दो नहीं है दो हैं उसके पूरा वो सेंट्रलाइज करने की कोशिश करेगा। जितने स्कूल्स हैं एक एक करके सब में एसीज लगेंगे, फैंस लगेंगे, कूलर्स लगेंगे, नई न्यू रिजॉर्ट्स खुलेंगे, न्यू होटल्स खुलेंगे, न्यू फैक्ट्रीज खुलेंगी, न्यू बिल्डिंग्स बनेंगी। तो ये पावर से ही चलेगा सब कुछ। और अब तो व्हीकल्स भी जब पावर से चलेंगे तो फिर पावर की डिमांड तो यहाँ पर बढ़ने ही वाली है। एक बार हमें बिजनेस समझ में आ जाए तो चीजें अच्छी हो जाती हैं। हमने बिजनेस भी समझ लिया कि क्यों यहाँ पर अच्छी खासी डिमांड रहने वाली है, और हमने फाइनेंशियल्स भी समझ लिए कि आज की डेट में बेस्ट एवर परफॉर्मेंस है और फर्दर जो यहाँ से एक्सपेंशन है, company is able to expand that business with their own income, जो साल की इनकम आती है उसी से यहाँ पर एक्सपेंड करने में सक्षम है। ये अच्छी बात है। और साथ में अगर हम बाकी रेशियोज देखें तो वो भी सारे अच्छे हैं। यहाँ पर पब्लिक के पास बहुत ज्यादा होल्डिंग नहीं है, 28.48% है और लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में थोड़ी सी कम हुई है। यानी कि यहाँ पर एक तो एफआईआई ने थोड़ी सी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और साथ में डीआईआई ने भी अपनी होल्डिंग थोड़ी सी बढ़ाई है। तो करंट क्वार्टर यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा गया है। जो मैंने आपको प्रेजेंटेशंस ये दिखाई हैं, आप ये प्रेजेंटेशंस यहाँ पर कॉन कॉल में नीचे जो पीपीटी है अगस्त 2023 यानी कि लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स के बाद जो आई है, आप इसको पूरा रीड करोगे तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट वो पॉइंट्स बताए आपको जो मेरे हिसाब से डिसीजन मेकिंग के लिए इंपॉर्टेंट थे, और यही पर्पस भी है आपको सिखाने का कि आपका टाइम थोड़ा सा बच सके और आप सीख भी सको यहाँ पर। तो पर्पस किसी भी तरीके से आप टिप्स देने का नहीं है कि मैं आपको कोई टिप दूंगा, टिप देने का मेरा कुछ नहीं है कि मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड कर रहा हूँ बाय या सेल करने के लिए। No, there is no recommendation to buy और सेल। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं। अब जब आप ये 42 पेज की पूरी प्रेजेंटेशन पढ़ोगे जो मैंने यहाँ पर बताया, यहाँ देख सकते हो 46 पेजेस हैं, मैंने आपके सामने सिर्फ 3 स्लाइड्स को यहाँ पर डिस्कस किया, तो आप खुद से जान पाओगे कि बाकी स्लाइड्स क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है डिसीजन मेकिंग में और ये स्लाइड्स क्यों इंपॉर्टेंट है, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग पाएगा। उसके साथ में आप फाइनली जब बिजनेस समझ में आ जाए, फाइनेंशियल समझ में आ जाए, उसके बाद भी हमें टेक्निकल समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्निकल से हमें यह पता चलता है is it the right time to buy this good company, क्योंकि कई बार होता है कि कंपनी अच्छी है, बिजनेस अच्छा है, फाइनेंशियल्स अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन बहुत ज्यादा बढ़ गया है या फिर बहुत ज्यादा ऐसे टूट गया है तो आ, हमें पता ही नहीं चल रहा है कि क्या कुछ गड़बड़ तो नहीं है। तो टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स का एक बार देख लेना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर टेक्निकल्स की जब हम बात करते हैं तो आ, हमने पहले इसको डिस्कस किया था आ, कुछ रेंज बाउंड ट्रेड्स के लिए, तो हमने एक रेंज यहाँ पर क्रिएट की थी कि दिस इज ए रेंज, और हमने आ, इस स्टॉक को डिस्कस किया था ऑलमोस्ट आप लेकर चलो मई मंथ के आसपास। आप उसको बैक ट्रैक करके देखना चाहते हो तो देख लेना, यूट्यूब पर सर्च करना चैनल पर जाकर। लेकिन आ, तभी क्या था, अभी काफी ऊपर आ गया है, आ, तो आ, वो हम जो टेक्निकल ने जो इंडिकेट किया था वो चीज वैसी ही हुई जैसा टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स बोल रहे थे। अभी यहाँ पर एक फर्दर चार्ट पैटर्न बन रहा है, अगर आप देखोगे so this is a reverse head and shoulder pattern. So this is the left shoulder and this is a proper head and this is the right shoulder. और राइट शोल्डर के बाद यहाँ पर ब्रेकआउट भी हुआ। अगर हम देखें so breakout with this candle that is on 28 July, और ब्रेकआउट कैंडल का जो टॉप बना हमने मार्क कर लिया और इस टॉप के ऊपर हमारा क्लोज होना चाहिए जिससे ब्रेकआउट कंफर्मेशन हो जाए। तो हमारा ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हो गया फर्स्ट अगस्त को। और अच्छी बात यह है कि कंफर्मेशन होने के बाद में स्टॉक प्राइस वापस से जो ब्रेकआउट लेवल था वहां आ गया, यानी कि हमें सस्ता खरीदने का मौका भी दे रहा है। अब हम एक बार इसका टेक्निकल इंडी टेक्निकल मेजर करते हैं कि कितना हमारा पोटेंशियल गेन निकल कर आता है। हमने इसकी डेप्थ को पिक किया, पिक करने के बाद में ब्रेकआउट लेवल पर इसको प्लेस किया and technical target is coming 278। Right now the stock is trading at 230 और 230 से लेकर अगर 278 तक का हम यहाँ पर पोटेंशियल गेन देखें so this is 21% potential gain. अब 21% आने में कितना टाइम लगेगा? This is a great company, no doubt about it. और अच्छी बात क्या है कि ये जो 20% का पोटेंशियल गेन है, this is within the life time high. और मैं हमेशा एक चीज कहता हूं कि जो technical targets life time high से नीचे ही हों उनके यहां पर सक्सेसफुल होने के चांसेस मीडियोकर नहीं होते, बहुत ज्यादा होते हैं। और खासतौर से जब जब बेस्ट एवर क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हों, best ever trailing 12 months के रिजल्ट्स आए हों, और यहाँ पर बिजनेस के फर्दर ग्रो होने के लिए हमें साफ-साफ चीजें समझ में आती हों। तो यहाँ पर बिजनेस भी स्ट्रांग है, फाइनेंशियल्स स्ट्रांग है, अच्छे रिजल्ट्स हैं, मैनेजमेंट भी अच्छी है, टाटा ग्रुप है और साथ में टेक्निकल चार्ट पैटर्न है। Technical chart pattern 20% potential gain को इंडिकेट करता है और ये आ, जो टेक्निकल टारगेट आ रहा है that is below life time high, यानी कि लाइफ टाइम हाई तक पहुंचना किसी भी अच्छे स्टॉक के लिए आसान होता है। आ, तो यहाँ पर मैं बुलिश हूँ इस स्टॉक पर, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन नहीं है। अगेन I am saying, इस बात को मैं बहुत बार कहूंगा। और एक बात और, अगर मैं किसी स्टॉक को यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ और किसी पर्टिकुलर वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया that this is my portfolio, और जो स्टॉक मैंने डिस्कस किया तो मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, तो अगर ये क्वेश्चन माइंड में आता है कि विवेक भाई आपने वो स्टॉक डिस्कस किया था, I am amazed कि आपके पोर्टफोलियो में वो स्टॉक नहीं है, तो देखो आ, मेरी स्टॉक परचेज करने की लिमिट है। आ, ऐसा नहीं है कि अगर मैं पूरे साल में टू हंड्रेड स्टॉक्स डिस्कस करूंगा तो मैं टू हंड्रेड के टू हंड्रेड ही परचेज कर पाऊँ। अब जैसे मैं आज tata power डिस्कस कर रहा हूँ तो जरूरी थोड़ी है कि आज कहीं से पैसे आ जाएं लगाने के लिए, पैसे नहीं होंगे तो क्या होगा, we need to skip the trade. तो यहाँ पर पर्पस वीडियोस का समझाना है, आपको सिखाना है, और आपका पर्पस भी वीडियोस देखने का सीखना होना चाहिए, ना कि कोई टिप लेना या राय लेना या रिकमेंडेशन लेना। ये मेरी रिकमेंडेशन है कि इस, इस, इस किसी भी वीडियो को रिकमेंडेशन ना लिया जाए। आप सीखते रहिए, मैं सिखाता रहूंगा, और आप दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए। सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब कराना है। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।